ये एक एडवांस लेवल का ऑक्टोपस कंसेप्ट है जिसको हम लगातार इंप्लीमेंट कर सकते हैं। नॉर्मली इसको फ्राइडे को डिप्लॉय करते हैं, आज फ्राइडे का ही दिन है, तो आज मैं इस strategy को आपको अच्छे तरीके से लाइव समझा पाऊंगा। ये कंसेप्ट अगर आप ये वीडियो कभी भी देख रहे हैं तो हमेशा वैलिड है, इसको डिफरेंट फॉर्मेट्स में बनाया जा सकता है। आज मैं इसको एक अलग स्टाइल में बनाऊंगा आपके सामने। तो अगर उनतालीस हजार छह सौ बाजार बंद होता है तो हमें नौ सौ नब्बे पॉइंट का प्रॉफिट होगा। इसी तरीके से हमें पूरी कैलकुलेशन करनी है और इस कैलकुलेशन को करने के लिए I hope आप OTM, ATM, ITM, options, time value, intrinsic value और ऑप्शन सेटलमेंट अच्छे तरीके से समझते हैं। बैंक निफ्टी एक ऐसी चीज जो कि एक जिद्दी घोड़ा है और इस पे कैसे लगाम कसी जाए वो अब हम यहां से देखेंगे कि किस तरीके से ट्रेड को हैच किया जाए, क्योंकि इसको नेकेड बिल्कुल नहीं मानना है। हालांकि एक बहुत बड़ी रेंज हमने ले ली है, सोलह सौ पॉइंट की रेंज को हमने कवर कर लिया है, क्योंकि अगर आप लॉस मेकिंग ट्रेड में पेशेंस बनाएंगे तो आप पेशेंट बन जाएंगे। पेशेंस राइट डायरेक्शन में होना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ये एक ऐसी strategy है जो कि हम लोग लाइव मार्केट में आज सीखेंगे और पूरी strategy को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ए टू जेड पूरे कंसेप्ट को एक्सप्लेन करूंगा कि कब आपको शिफ्टिंग करनी है, किस तरीके से margin requirement होगी और कैसे हम इस पे कंसिस्टेंट रेगुलर रिटर्न बना सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं strategy को और समझते हैं पूरे कंसेप्ट को। हंड्रेड परसेंट है ये strategy रहती है और कितने खूबसूरत तरीके से इसमें पैसा बनता है ये हम आज देखेंगे। Thirty nine thousand seven hundred का कॉल ऑप्शन, थर्टी नाइन थाउजेंड इसमें अगर आप फाइव हंड्रेड पॉइंट्स अप्रोक्स ऐड करेंगे तो ये आपका बनता है चालीस हजार दो सौ का कॉल ऑप्शन और एक बनता है चालीस हजार सात सौ का कॉल ऑप्शन। साइमल्टेनियसली अगर हम नीचे की तरफ लेंगे तो हमारा बनता है थर्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पुट ऑप्शन, थर्टी नाइन थाउजेंड two hundred का पुट ऑप्शन और उसके बाद बनता है थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पुट ऑप्शन। मैंने यहां से पाँच सौ पॉइंट डिस्टेंस ऊपर और पाँच सौ पॉइंट डिस्टेंस नीचे के कॉल और पुट प्राइस सबसे पहले ले लिए हैं। तो हम लोग चलते हैं इधर और जरा स्क्रीन पर लगा लेते हैं। तो सबसे पहले कॉल प्राइस, सो थर्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की कॉल प्राइस और एक्सपायरी लेटेस्ट उनतीस मार्च, इसका रेट चल रहा है थ्री सिक्सटी थ्री।
उसके बाद यहां से 500 पॉइंट्स दूर उसका रेट चल रहा है 40,200, और इसके बाद यहां से अगेन 500 पॉइंट दूर जिसका रेट चल रहा है 45। तो हमारे पास तीन रेट आ गए, 365, 150 अप्रोक्स और 45। सो 365, 365, 150 एंड 45। और नीचे की अगर हम बात करें तो 39,700 की पुट। सो नीचे के रेट ले लेते हैं, बिल्कुल लाइव मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, आप देख सकते हैं। सो 39,700 की पुट का रेट है 311 और इससे 500 पॉइंट्स दूर 39,200 और ये हो गया 38 साहब। इसका रेट आ रहा है 310, 150 और 70। सो 310, 150 एंड 70। ये तीन रेट मैंने यहाँ पर ले लिए हैं कॉल और पुट के। <clears throat> बहुत ध्यान से देखिएगा strategy को, कॉपी पेन लेके बैठे पूरा समझिएगा। सबसे पहले रिपीट कर रहा हूं, हमने करंट मार्केट प्राइस लिया, वहां से 500 पॉइंट डिस्टेंस के तीन तीन स्ट्राइक प्राइस मैंने ले लिए, 39,700, 40,200, 40,700, नीचे के भी तीन तीन ले लिए। अब हमें क्या करना है, अपना ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब ऐसा पॉइंट, अगर मैं ट्रेड बनाता हूं तो ऐसा कौन सा पॉइंट है जहां से मुझे लॉस आना शुरू हो जाएगा। जैसे अगर बात करें 39,500 से, अगर 39,500 से 500-700 पॉइंट इधर और 500-700 पॉइंट इधर कैलकुलेशन करते हैं। सो अगर 39,500 की बात करें तो यहाँ पर अगर बाजार बंद होता है एक्सपायरी वाले दिन तो मेरी ये वाली कॉल ऑप्शन जीरो हो जाएंगी। जो 40,200 की कॉल ऑप्शन है वो भी जीरो हो जाएंगी, जो 40,700 की कॉल ऑप्शन है वो भी जीरो हो जाएंगी। तीनों स्ट्राइक प्राइस हमारे ओटीएम बन जाएंगे। और साइमल्टेनियसली आप यहाँ पर देखेंगे तो 39,700 के पुट ऑप्शन 200 रुपए की हो जाएंगी, क्योंकि 200 पॉइंट से इन द मनी बन जाएंगी, तब भी ये मुझे 110 पॉइंट का प्रॉफिट देंगी। 39,200 के पुट 150 का प्रॉफिट और 38,700 के पुट मुझे 70 रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट देगी। तो अगर 39,500 बाजार बंद होता है तो मुझे 890 पॉइंट का एक प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा। इसी तरीके से हमें पूरी कैलकुलेशन करनी है और इस कैलकुलेशन को करने के लिए आई होप आप OTM, ATM, ITM, options, time value, intrinsic value और ऑप्शन सेटलमेंट अच्छे तरीके से समझते हैं, क्योंकि जब आप चीजें अच्छे तरीके से समझते हैं तो आप बहुत ही खूबसूरत तरीके से इसकी पूरी कैलकुलेशन कर सकते हैं।
क्या आप ऐसी strategies ढूंढ रहे हैं जिसमें मिनिमम ड्रॉडाउन एंड 100% हेजिंग के साथ आप कंसिस्टेंट रेगुलर मनी बना सकें? तो आप IBBM का ऐप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से डाउनलोड कीजिए।
तो अब अगर आप देखेंगे तो 39,500 एक कैलकुलेशन मैंने आपको करके दिखाई, एक और करके दिखाता हूँ 39,600 की। 39,600 पर 39,700 की जो कॉल होगी वो पूरी जीरो हो जाएगी। ऐसे ही जो 40,200 की कॉल है वो भी हमें यहाँ पर <clears throat> पूरी जीरो देखने के लिए मिलेगी और 40,700 की कॉल भी हमें जीरो देखने के लिए मिलेगी। 39,700 की पुट सौ रुपए की हो जाएगी, तो यहाँ पर हमें दो सौ दस, टू हंड्रेड टेन का प्रॉफिट होगा और उनतालीस हजार दो सौ अड़तीस सात सौ प्योर ओटीएम बन करके ये भी जीरो हो जाएंगी। तो अगर 39,600 बाजार बंद होता है तो हमें 990 पॉइंट का प्रॉफिट होगा। अगर 39,700 होता है तो आप देखिए 39,700 की कॉल हो जाएगी जीरो और इस तरीके से, और ये सारे ऑप्शन हमारे ओटीएम बन जाते हैं तो ये एज it is सारे जीरो हो जाएंगे। अगर आप ओटीएम एटीएम समझते हैं तो आप इस बात को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। और इस तरीके से हमें पूरी कैलकुलेशन अपनी निकालनी है कि हमारी क्या पोजीशन बनती है। अगर आप देखें 39,700 के पुट, यहाँ पर हमें तीन सौ दस रुपए का प्रॉफिट होगा और एक हजार नब्बे पॉइंट का प्रॉफिट होगा अगर 39,700 बंद होता है। इस तरीके से अब हम सारी कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट मोड में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, I hope आप बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं कि OTM, ITM, options, time value, intrinsic value, option settlements, और उसके बाद मैंने एक कैलकुलेशन निकाली है कि हम लोगों के कौन से ऐसे प्राइस बनते हैं, कौन से ऐसे पॉइंट्स बनते हैं जहां से हम लॉस की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं। तो अगर हम ये ट्रेड बनाते हैं 25, 25 ईच, क्योंकि बैंक निफ्टी का लॉट 25 है तो मैं यहाँ पर 25 ईच ले रहा हूं। अगर हम 25 के हिसाब से इसको बनाते हैं तो आप देखिएगा यहाँ पर ओवरऑल मेरे तीन लॉट कॉलों के सेल हैं और तीन ही लॉट पुट के सेल हैं। और अगर बाजार अड़तीस हजार नौ सौ, thirty eight thousand nine hundred और इधर की तरफ 40,500 रहता है तो मेरी इस ट्रेड में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई समस्या नहीं है, मैं आराम से इस ट्रेड में बना रह सकता हूं। लेकिन ये बैंक निफ्टी है, एक जिद्दी घोड़ा। बैंक निफ्टी एक ऐसी चीज जो कि एक जिद्दी घोड़ा है और इस पे कैसे लगाम कसी जाए वो अब हम यहां से देखेंगे कि किस तरीके से इस ट्रेड को हैच किया जाए, क्योंकि इसको नेकेड बिल्कुल नहीं मानना है। हालांकि एक बहुत बड़ी रेंज हमने ले ली है, लेकिन बैंक निफ्टी के लिए कोई भी रेंज बड़ी रेंज में नहीं आती। जब बैंक निफ्टी एक पागलों की तरह रिएक्ट करती है कि कभी ऊपर कभी नीचे। अब हमें क्या करना है, अपने लॉस को प्रोटेक्ट करना है और लॉस हमें आना शुरू होता है 38,900 और 40,500। हालांकि अगर आप देखेंगे तो ये हमने एक अच्छी खासी रेंज को इतनी स्मार्टनेस से कवर कर लिया, 1600 पॉइंट की रेंज को हमने कवर कर लिया है। इस समय बाजार है यहाँ पर 39,700 है और हमने बाजार को 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 9 और 800 ही इधर हमने 1600 पॉइंट बाजार को कवर कर लिया है, जिसमें 800 पॉइंट ऊपर और 800 पॉइंट नीचे हमें कोई भी समस्या नहीं होने वाली है। लेकिन बैंक निफ्टी ऐसी चीज जो 800 पॉइंट 1000 पॉइंट का मूवमेंट एक दिन में भी दे सकता है। अब इसको कैसे हेज करें, तो देखिए इसको हेज करने के लिए अब हम क्या करेंगे, अपने 38,900 की कॉल और 40,500, 38,900 की पुट और 40,500 पर हम पहुंचेंगे। तो आप देख सकते हैं अब मैं 38,900 की पुट यहां पर लगाऊंगा और इसको आप पहुंच जाऊंगा मैं सीधा 27 अप्रैल में, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल को मैं पहुंच गया हूं। ध्यान से देखिएगा, इसका रेट चल रहा है 445। अगर हम चाहे तो इसको राउंड फिगर भी ले सकते हैं, तो 39,000 ले लेते हैं, जिससे राउंड फिगर्स में स्ट्राइक प्राइस ज्यादा अच्छे चलते हैं। अप्रॉक्स 472 का रेट आ रहा है राउंड फिगर में। और अगर हम ऊपर की बात करें तो 40,500 की कॉल है, तो यहां से हम लोग 40,500 की कॉलों की बात करें तो इनका रेट चल रहा है अप्रॉक्स 550। सो 439,000 की पुट ऑप्शन। अब आप ध्यान से देखिएगा, 39,000 की पुट ऑप्शन और 40,500 की कॉल ऑप्शन। अगेन देखिए 39,000 पुट, 40,500 की कॉल ऑप्शन हम लोग यहाँ पर बाई करेंगे। और कितनी क्वांटिटी बाई करेंगे, जितनी क्वांटिटी हमने सेल की थी उतनी ही क्वांटिटी हम बाई करेंगे, मतलब 75 पुट ऑप्शंस और 75 कॉल ऑप्शंस को हम बाई करेंगे। और ये ट्रेड हमारा बहुत ही खूबसूरत तरीके से यहाँ पर हैच हो जाता है। और ये मैंने बाई किया है राउंड फिगर का स्ट्राइक प्राइस, और अगर आप बात करेंगे तो मेन मंथ के साथ मैंने इसको हैच किया है। अब ये ऑप्शंस का कॉम्बिनेशन है, कई बार हम इसको मेन से भी हैच करते हैं तो कई बार हम इसको नेक्स्ट से नेक्स्ट से भी करते हैं। इसमें बहुत सारे क्राइटेरियाज होते हैं, जैसे पहला क्राइटेरिया आ जाता है लिक्विडिटी को चेक करना, दूसरा क्राइटेरिया आ जाता है हमारा कितने पॉइंट्स की रेंज बन रही है, तीसरा पॉइंट इसमें विक्स का भी आ जाता है कि विक्स कैसी बन रही है। अगर विक्स ज्यादा है तो जो ये हमने एटीएम से बनाना शुरू किया है इसको हम ओटीएम से भी बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये कॉम्बिनेशन है अलग अलग, ये आपकी पूरी विक्स और ऑप्शंस की नॉलेज पर डिपेंड करता है कि इन कॉम्बिनेशंस को किस तरीके से बनाया जाए। <clears throat> ये एक तरीका मैं आपको सिखा रहा हूं कि किस तरीके से strategy रिएक्ट करती है। अब देखिए, अब आपको क्या करना है नेक्स्ट, अब हमें ये करना है कि जैसे ही अब आप देखेंगे आपका कोई भी पॉइंट टच करता है, कोई भी पॉइंट टच करने का मतलब क्या है, जैसे ही आपका 38,900 या 40,500 का टच करता है, कुछ लोग जितने ऑप्शंस को सेल किए रहते हैं इसके 70% से भी हेजिंग करते हैं। अब ये मतलब अगर आपने 75 75 सेल किया है तो इसको 50 50 से भी हेज किया जा सकता है, क्योंकि कॉल और पुट अब अपने आप में हेज है, क्योंकि कॉल और पुट दोनों बिकी हुई हैं, तो कुछ लोग इसको 50-50 से भी हेज करते हैं, तो कुछ लोग इसको लगातार शिफ्टिंग करके हेज करते हैं, कुछ लोग हेजिंग ना करके क्योंकि कॉल और पुट दोनों बिकी हुई है तो शिफ्टिंग के साथ हेज करते हैं और ओवरनाइट के लिए और भी दूर दूर के स्ट्राइक प्राइस बाई करते हैं। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इस कंसेप्ट को करना चाहते हैं। इसमें बहुत सारे कॉम्बिनेशंस, परमुटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस बनते हैं। अब अभी के लिए मैं इसको 100% हेज कर रहा हूँ, 75 75 हमने बाई कर लिया। अब अगर मार्केट फिर से इसमें से किसी रेंज में आ जाता है, 39,000, 40,500, इसमें से किसी भी रेंज में आ जाता है, तो हम अपने ऑक्टोपस को यहां से उठा करके फिर से एक नया ऑक्टोपस बनाएंगे और नया ऑक्टोपस बनाने का रूल भी वही होगा जो ये था। अब डिपेंड करता है, अब मान लीजिए ये काम होता है वेडनेसडे के दिन, तो हम फिर करंट में नहीं बनाएंगे क्योंकि अब एक्सपायरी नजदीक आ गई है, तो हम नेक्स्ट वीक से ऑक्टोपस बनाएंगे। अगर ये काम होता है थर्सडे के दिन तो भी हम नेक्स्ट वीक से बनाएंगे। अगर ये काम हो जाता है मंडे के ही दिन तो हम करंट से बनाएंगे। तो ये डिपेंड करता है कि किस तरीके के कॉम्बिनेशन से हमें इसको बनाना है। इसके लिए आपको थोड़ा सा ऑप्शंस की डीप नॉलेज चाहिए और इतनी खूबसूरत strategy अगर आप इसको लगातार डिप्लॉय किए रहे, एक बार नहीं, ऐसा नहीं कि एक बार डाल दिया प्रॉफिट आ गया फिर वॉल्यूम बढ़ा के डाल दिया, एक बार काम किया फिर दोबारा काम करना बंद कर दिया, ये नहीं करना। इसको लगातार अगर आप कंसिस्टेंट तरीके से करते रहेंगे तो आप एक बहुत अच्छे प्रॉफिट्स में बने रहेंगे। और सबसे अच्छी बात है बैंक निफ्टी जो कि लगातार कभी ऊपर कभी नीचे कभी दाएं कभी बाएं जो लगातार हिट करती रहती है, उससे आप बहुत ही खूबसूरत तरीके से बच सकते हैं। ये एक एडवांस लेवल का ऑक्टोपस कंसेप्ट है जिसको हम लगातार इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बट इसके लिए आपको ऑप्शंस की नॉलेज समझ में आनी चाहिए, पूरा ऑप्शंस का खेल समझ में आना चाहिए कि हमारा स्टॉप लॉस कब आ रहा है, कब हमें नेक्स्ट वीक से जाना है, कब हमें मेन मंथ से जाना है, कब हमें हेजिंग करनी है, कितने परसेंट से हेजिंग करनी है। इसके लिए आपको अपना रिस्क रिवार्ड और आपका फंड मैनेजमेंट बहुत ही अच्छे तरीके से करना होगा। सो फ्रेंड्स, आई होप इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझा पाया हूं कि किस तरीके से ये कंसेप्ट वर्कआउट करता है। अगर इस strategy को कोई भी डाउट हो तो वीडियो पर कमेंट कीजिए, I will be happy to answer your queries. बहुत अच्छा रिटर्न ये strategy देगी, लेकिन पेशेंस, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूं कि पेशेंस रखिएगा, लेकिन पेशेंस राइट डायरेक्शन में रखिएगा। कहीं ऐसा ना हो कि आप किसी लॉस मेकिंग ट्रेड में पेशेंस बना के रखें, क्योंकि अगर आप लॉस मेकिंग ट्रेड में पेशेंस बनाएंगे तो आप पेशेंट बन जाएंगे। पेशेंस राइट डायरेक्शन में होना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है।
So thank you very much friends, signing off for today, your host Anuj Gaur. Thank you.